हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जो सिलेबस जारी किया गया है उस सिलेबस को यहाँ पे कंप्लीट आपको चैप्टर वाइज बताएंगे कि कौन सा चैप्टर आपको पढ़ना है और कौन सा चैप्टर आपको बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए छोड़ देना है। आप सिलेबस के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स यदि आप अपनी तैयारी करते हैं तो आप 2024 में जो बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें आप अच्छे नंबरों से पास हो सकते हैं। फ्रेंड्स, जब भी बोर्ड का एग्ज़ाम तैयारी किया जाता है तो सिलेबस के अकॉर्डिंग ही तैयारी किया जाता है, ठीक है, इसलिए कि उसी सिलेबस में से ही आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में प्रश्न बनते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पूरे कंप्लीट हम गणित का क्या करेंगे, पूरा सिलेबस देखेंगे, उसमें आपको बताएंगे फ्रेंड्स कि आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है और कौन सा टॉपिक आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे आपका इकाई है, यानी कि कौन सा इकाई आपको पढ़ना है, ठीक है, और किस इकाई से कितने नंबर के प्रश्न बनेंगे ये भी आपको साथ में बताएंगे। देखिए पहला आपका है फ्रेंड्स कि संख्या पद्धति। संख्या पद्धति से आपके बोर्ड के एग्जाम में पाँच नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। इसके बाद आता है बीजगणित। बीजगणित से आपके बोर्ड के एग्जाम में अट्ठारह नंबर का आएगा, ठीक है। इसके बाद आता है अगला इकाई निर्देशांक ज्यामिति। निर्देशांक ज्यामिति से आपके बोर्ड के एग्जाम में पाँच नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। इसके बाद आता है ज्यामिति। ज्यामिति से टोटल बारह नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। त्रिकोणमिति से त्रिकोणमिति से दस नंबर का प्रश्न आएगा। मेंसुरेशन से मेंसुरेशन से दस नंबर का और सांख्यिकी से टोटल दस नंबर का। इस प्रकार से आपका जो बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है टोटल सत्तर नंबर का पेपर आएगा, ठीक है, और तीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल रहता है, ठीक है। तो इस प्रकार आपका हो जाता है सौ नंबर, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं फ्रेंड्स कि आपको किस इकाई से किस चैप्टर को पढ़ना है, पहले इसको बताएंगे और फिर इसके लास्ट में आपको बताएंगे कि आपको क्या नहीं पढ़ना है, कितना प्रतिशत आपके सिलेबस में से हटा दिया गया है, उस टॉपिक पे भी चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए आपका पहला इकाई आता है संख्या पद्धति। संख्या पद्धति में आपको पहला पढ़ना है वास्तविक संख्या। अब देखिए फ्रेंड्स वास्तविक संख्या में से भी क्या पढ़ना है आपको, यूक्लिड विभाजन प्रायमिक क्या पढ़ना है, अंकगणित का आधारभूत प्रमेय उदाहरण सहित करड़ी दो, करड़ी तीन और करड़ी पाँच को पढ़ना है आपको कि अपरिमेय संख्या का सत्यापन, परिमेय संख्या शांत आसान आवर्ती दशमलव के पदों में निरूपण, ये पढ़ना है जो पाँच नंबर का रहेगा। फिर इसके अलावा आपका अगला इकाई आता है बीजगणित। अब देखिए बीजगणित में आपको क्या पढ़ना है, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म पढ़ना है। देखिए अब दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म में से क्या पढ़ना है, दो चरों में रैखिक समीकरण युग्म और रैखिक युग्म का ग्राफीय विधि से हल, एक रैखिक समीकरण युग्म को हल करने की बीजगणितीय विधि, जिसमें आपको पढ़ना है प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि, वज्रगुणन विधि, ठीक है। अब दो चर वाले रैखिक समीकरण के युग्म में बदले जा सकने वाले समीकरण, इसके बारे में आपको कंप्लीट पढ़ना है फ्रेंड्स, ठीक है।
अब अगला आता है फ्रेंड्स द्विघात समीकरण, ठीक है। द्वि द्विघात समीकरण में देखिए क्या है, मानक द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C equal to zero, A is not zero द्विघात समीकरण केवल वास्तविक मूल पढ़ना है, ठीक है फ्रेंड्स। का द्विघात सूत्र द्वारा गुणनखंड द्वारा पूर्ण वर्ग बनाकर हल की हल निकालना, द्विघात समीकरण का विविक्तीकरण, उनके मूलों की प्रकृति के बीच संबंध, द्विघात समीकरण का दैनिक जीवन में अनुप्रयोग तथा इन पर आधारित जो इबारती प्रश्न बनते हैं उसको आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स आता है निर्देशांक ज्यामिति। निर्देशांक ज्यामिति टोटल पाँच नंबर का आएगा। देखिए इसमें क्या है कि रेखा के बारे में निर्देशांक ज्यामिति की अवधारणा, रैखिक समीकरणों के ग्राफ, दूरी सूत्र पढ़ना है, विभाजन सूत्र पढ़ना है, ठीक है, और त्रिभुज के क्षेत्रफल को आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर इसके बाद आता है ज्यामिति। अब फ्रेंड्स देखिए ज्यामिति में से आपको टोटल बारह नंबर का पढ़ना है, जिसमें आपका आता है त्रिभुज। देखिए फ्रेंड्स त्रिभुज में क्या क्या है आपको, यहाँ समरूप त्रिभुजों के परिभाषा उदाहरण सहित, ठीक है, पढ़ना है आपको। इसमें का वाला पॉइंट है, त्रिभुज की एक भुजा के समानांतर खींची गई रेखा त्रिभुज के शीर्ष दो भुजाओं के समान अनुपात में विभाजित करती है। ख है कि त्रिभुज के दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजन करने वाली रेखा तीसरी भुजा का समानांतर होती है। अब फ्रेंड्स देखिए इस टॉपिक को पूरा पढ़ लीजिएगा, यही टॉपिक आपके बोर्ड के एग्जाम में यहीं से पूछेगा। इस टॉपिक को अपने बुक में आप मार्क लगा लीजिएगा कि इसी टॉपिक को आपको पढ़ना है और जो एक्स्ट्रा टॉपिक हो गया उसको आपको छोड़ देना है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स रचना में जो है, रचना में आपको क्या पढ़ना है, कम वाला पॉइंट है कि दिए हुए रेखा खंड का दिए हुए अनुपात में विभाजन करना आंतरिक वाला पढ़ना है। ख वाला पॉइंट है एक वृत्त के बाहर स्थित एक बिंदु से उस पर स्पर्श रेखाओं की रचना पढ़ना है। ग है एक दिए गए त्रिभुजों के समरूप एक त्रिभुज की रचना। ये तीन पॉइंट है, इन तीनों रचनाओं को आपको पढ़ना रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए आपका अगला पॉइंट आता है त्रिकोणमिति, जिससे आपको दस नंबर का पूछा जाएगा बोर्ड के एग्जाम में। देखिए पहला पॉइंट इसमें आता है त्रिकोणमिति का जो परिचय है, पहला चैप्टर इसमें से रहेगा, उसमें से पढ़ना है समकोण त्रिभुज की न्यून कोणों के त्रिकोणमिति अनुपात, जैसे जीरो अंश और नब्बे अंश के त्रिकोणमिति अनुपात पढ़ना है, जिसके अंतर्गत तीस अंश, पैंतालीस, साठ, जीरो, नब्बे, यही कोण आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर इसके बाद आता है फ्रेंड्स आपका त्रिकोणमिति सर्वसमिका के बारे में, जैसे पूरक कोणों के त्रिकोणमिति अनुपात पढ़ना। ये सब टॉपिक आप अपने बुक में जरूर मार्क कर लीजिएगा फ्रेंड्स, इसी टॉपिक को पढ़िएगा और जो एक्स्ट्रा टॉपिक है उसको जरूर आप छोड़ दीजिएगा, ठीक है। तीसरा है ऊंचाई और दूरी के बारे में, उन्नयन कोण, अवनमन कोण, ऊंचाई और दूरी पर साधारण प्रश्न, ठीक है, उसके अंतर्गत जो रहेगा तीस अंश, पैंतालीस, साठ अंश के जो कोण बनते हैं उसी के अकॉर्डिंग आपको पढ़ना रहता है, ठीक है। इस टॉपिक को आप देख लीजिए। अगला क्या है आपका कि इकाई मेंसुरेशन पढ़ना है, जैसे वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल जो है यह टॉपिक आपके अंतर्गत है। देखिए वृत्तों का क्षेत्रफल, वृत्त के त्रिज्यखंड तथा वृत्तखंड के क्षेत्रफल, उपर्युक्त समतल आकृतियों के संयोजन के क्षेत्रफल। केवल प्रश्न केवल केंद्रीय कोण साठ अंश, नब्बे और एक सौ बीस अंश वाला ही आपको पढ़ना है, इसके अलावा और कोई टॉपिक नहीं पढ़ना है इसमें, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए अगला है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन पर आधारित जो प्रश्न बनते हैं उसको देखिए। निम्नलिखित किन्हीं दो निम्नलिखित किन्हीं दो द्वारा संयोजित समतल आकृतियों के पृष्ठीय क्षेत्रफल तथा आयतन, जैसे घन हुआ, घनाभ हुआ, गोला, अर्धगोला, लंबवृत्तीय बेलन, शंकु, शंकु छिन्नक, इन सभी टॉपिकों को आपको तैयार करना है, ठीक है। देखिए अगला है ख वाला पॉइंट, एक तरह के धात्विक ठोस का दूसरे में परिवर्तित करने से संबंधित प्रश्नों तथा दूसरे मिश्रित प्रश्न, जैसे दो विभिन्न तरह के ठोसों का संयोजन से संबंधित प्रश्न, <coughs> सॉरी दोस्तों इससे अधिक नहीं आपको पढ़ना है, ठीक है। अब देखिए अगला है सांख्यिकी। सांख्यिकी से आपके बोर्ड के एग्जाम में दस नंबर का आएगा, जिसमें आपका बहुत सिंपल चैप्टर ये है, वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य, माध्यिका, बहुलक, संचयी बारंबारता, ग्राफ, ये सब आपको टॉपिक सिर्फ पढ़ना है। अब देखिए फ्रेंड्स आपका ये प्रोजेक्ट कार्य है, इसको आप देख लीजिएगा पूरा यहाँ पे, मतलब सॉरी दोस्तों ये प्रोजेक्ट कार्य नहीं है, किस माह में कौन सा टॉपिक आपको कंप्लीट कराना है इसके बारे में बताया गया है कि ये स्कूल के द्वारा इन टॉपिकों को पढ़ लीजिए। अब फ्रेंड्स चलिए आपको बताते हैं कि कौन सा टॉपिक आपके बोर्ड के एग्जाम में वहाँ से प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, अर्थात वो टॉपिक आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। देखिए क्या है कि तीस प्रतिशत कम किया गया पाठ्यक्रम, कौन सा इकाई, जैसे बीजगणित है, बीजगणित में आपको बहुपद नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब बहुपद के अंतर्गत जो टॉपिक ये है इसको आप पढ़ लीजिए ध्यान से। ये टॉपिक अपने बुक में इस तरह क्रॉस लगा दीजिएगा कि ये इसका मतलब होता है कि ये आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। इस तरह क्रॉस लगा दीजिएगा कि ये टॉपिक आपको नहीं पढ़ना है। अगला चैप्टर आता है समानांतर श्रेणी। अब समानांतर श्रेणी पूरा चैप्टर नहीं पढ़ना है तो पूरा चैप्टर आप समानांतर श्रेणी को काट दीजिएगा, मतलब कि इस चैप्टर को ऐसे क्रॉस मार दीजिएगा, इसका मतलब ये चैप्टर आपको नहीं पढ़ना है। अगला फ्रेंड्स आता है ज्यामिति। ज्यामिति में देखिए आपको त्रिभुज तो पढ़ना ही है, इसके अलावा जो नहीं पढ़ना है तो आपको वृत्त के बारे में जो है, वृत्त, वृत्त की स्पर्श रेखा, स्पर्श बिंदु, ये जो टॉपिक है आपको बोर्ड के एग्जाम में यहाँ से प्रश्न नहीं बनेगा। क्यों? यहाँ ये सिलेबस आपका निकाल दिया गया है, आप इन पॉइंटों को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपका त्रिकोणमिति तो है, लेकिन त्रिकोणमिति से पॉइंट क्या हटा दिया गया है उसको ध्यान दीजिएगा। त्रिकोणमिति सर्वसीमिका, जैसे sine square theta plus cos square theta जो आता है, इसका स्थापित करना, इसका अनुप्रयोग, तो इसका इन टॉपिक को आपको नहीं पढ़ना है। फिर इसके अलावा प्रायिकता, प्रायिकता पूरा चैप्टर हटा दिया गया है, इसको आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो देखिए फ्रेंड्स, आपका जो सिलेबस था आपको बता दिए, इस सिलेबस में कौन सा टॉपिक पढ़ना है कौन सा टॉपिक नहीं पढ़ना इसके बारे में भी आपको बता दिए। तो फ्रेंड्स देखिए, आप इन टॉपिक के अकॉर्डिंग यदि बोर्ड का एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आपको बता दें फ्रेंड्स कि यदि सत्तर नंबर का पेपर आता है बोर्ड के एग्ज़ाम में तो आप आसानी से मैथ में सत्तर में सत्तर ला सकते हैं, यदि आप इन टॉपिकों को जैसे बताएं उसी के अकॉर्डिंग आप तैयारी करते हैं तो। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को।